गाइस, सिरफ दो मिनट में गैस और कब से छुटकारा? आज आपको मैं बताने वाली हूँ कुछ ऐसी चीजें जो आपकी सारी समस्यां ही खतम कर देंगी आपको भी क्या खाना खाने के बार बहुत ज़ादा एसिटी बन दी है, गैस की समस्या है या आपको खाना खाते इतना हेविनेस लगता है कि आपका फूरा खाना जैसे उपर आ रहा हो या खाना खाने के बार में पेट में दर्श शुरू हो जाता है आपका पेट एकदम से फून ले लगता है, आपको भारी पन होने लगता है, आपका सर भूमने लगता है, खटी टिकारे आती हैं, या आपको चेस्ट में जलन होना शुरू हो जाती है अगर ये सारी समस्याइं आप फेस कर रहे हैं, तो आज के सिरफ दिये हुए दो मिनट आपकी जिन्दकी बदल सकते हैं आपकी ये सारी प्रॉब्लम्स को जड़ से खतम करेगा और आप एक हिल्दी लाइस्टाइल जी पाएंगे आप तो जानते ही हैं कि हम लोगों का अगर डाइजेशन अच्छा होता है, तो हम हर चीज इंजॉई कर पाते हैं कोई भी खाना, अपनी लाइफ, छोटी सी खुशी को भी बहुत अच्छे से जी पाते हैं क्योंकि जब हमें कोई बिमारी नहीं होगी, हम इंटर्नल ही अच्छा फील करेंगे, तो हर चीज हमें बहुत ही खुशनुमा लगेगी अच्छे से बचने के लिए, मैंने बहुत सारी लोगों को देखा है कि जब वो सुबह उठते हैं, तो एक गोली फट से खा लेते हैं किसलिए? उनसे पूछा जाए कि हमारी अच्छे से शांत रहेगी और पूरा दिन में अच्छे से काम कर पाऊंगी नई तो एसिड बनने से मेरे का सर घूमने लगता है, सर में बहुत दर्ध होता है लेकिन कभी आपने सोचा है, जो आप दवाई खा रहे हैं, वो आपकी ऐसिडिटी को दबा रहा है, ना कि खतम कर रहा है और अगर जो एसिड आपके बॉडी में पनपता रहेगा, पनपने से आपको क्या-क्या बिमारियां हो सकती है आपको गाउट की समस्या हो सकती है, आपको जो घुटनों का दर्ध होता है, मास पेशों का फून ना, आपको कब्स की समस्या, ये सारी प्रॉब्लम जोडों का, कमर दर्ध, ये सारी समस्या आपके बॉडी में एसिड के बनने से होती है अगर आपके बॉडी में एसिड पन पेगा, तो आप कभी भी इन बिमारियों से छुटकारा नहीं पापाएंगे और बल्कि फ्यूचर में अगर आपको अभी ये प्रॉब्लम नहीं, तो फ्यूचर में ये सारी प्रॉब्लम आपको घेर लेंगे और तब आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आप फिजिकली भी थोड़े कम अक्टिव हो जाएंगे और आपका धीरे-धीरे इम्यून भी गिरने लगेगा, क्योंकि हमारी एश के साथ हर चीज़ें कम होने लग जाती है तो आज मैं आपको कुछ ऐसी क्रियाएं और एक योग आसम बताऊंगी जो आपकी सारी समस्याओं को बिल्कुल खतम कर देगा गाइस अब हम बात करेंगे पहली चीज़ पर, पहली बिमारी यानि अगर आपको गैस बहुत ज़दा बनती है, खटी डिकारे आती है, आपका पेट एकदम से फूल जाता है खाना खाने के बाद या पूरा दिन आपको ऐसा ही फील होता है, तो उसके लिए आपने कौन से प्रेशर पॉइंट पर प्रेशर देना है, आप वो देखिए आपने जो यह लाइन होती है हमारे हथेली की, यहां से कट जा रहा है, आपको इस चीज को हलके हलके हातों से प्रेश करना है, इस तरीके से इस तरीके से आप इसको प्रेस करिए बहुत जोड़ से भी नहीं कि आपको पेन हो जाए लेकिन हलके हलके हातों से इस तरीके से आप इसको प्रेस करिए आप जैसे जैसे प्रेशर देंगी रोजाना दो से तीम मिनट अगर आप इसको प्रेशर देंगे आपने ये दो से तीम नट दे लिए इस तरीके से दोनों हातों पर अब अगर आपको ये समस्या है तो इसमें आपने फाइबर युग खाना खाना है जैसे गाजर हो गई, ककडी हो गई, खीरा हो गया आपने इस चीजों का ध्यान रखना है और आटा आट आपको पैकेट वाला नहीं बलकि आपको चौकर वाला खाना है आपने खुद से ग्यहूं हो सके पॉसिबल तो वो ग्यहूं खुद से पिस्वाईए मतलब आपके पेट के लिए आपके डाइजर्शन के लिए वर्दान होता है पहली की चीज़ें हम जितनी एवोईट करें न मौर्डनिटी में आके उतनी ही हम समस्यों से घरते जा रहे हैं तो इस चीज का ध्यान जरूर रखेगा अब बात कर लेते हैं चेस्ट में जलनकी और आपको हमेशा हेविनेस और पेट आपका खाती सकत हो जाता आपका पेट बहुत हार्ड है आपको पेट में हमेशा से पेंड हैता है तब आपने क्या करना है इस चीज में आपने राइट हैं लीना है और उपर उसका जो कट होत में आपको जो heaviness होता था एकदम से light light feel करेंगे और अगर आपको acidity की या आपको खटी रिकारों की आपको बहुत जो heaviness feel होता है पेट सकत है पेट में दर्थ है या कपस की समस्या है और left hand में यही चीज हमने index finger पर करनी है उसका upper portion हम twist करेंगे और अगर बहुत पुरानी acidity की समस्या है blotting है पेट में दर्थ है तो second बाला हम line twist करेंगे इस तरीके से हम twist करेंगे तो इससे आप कुछ ही दिनों में notice करेंगे कि आपके सारी problem खतल होती जा रही है अब इसके साथ हमें करना है एक yogasana जिसका नाम है पवर्मुक्ट आसन इस तरीके से पहले आप लेट चाहिए लेटने के बाद अपने घुटनों को धीरे से उपर लेके चाहिए अपनी छाती तर जितना आपसे हो सके अगर आपका वजन जादा है पेट जादा है तो आप जादा उपर नहीं लेके जा पाएंगे आपके जितनी भी प्रॉब्लम से आपको डखाना डाइजर्श नहीं होता था पेट में दर्ध होता था हमेशा पो रगता था वामिटिंग आ रही है या आपका पेट एकदम से फूल जाता था गुपारे की तरह यह सारी प्रॉब्लम्स खतम हो जाएंगी और इतना ही नही अगर हम यह अरे सारी चीज़े करते हैं हमारा डाइजेशम अच्छा रहता है तो आप समझिए आपको कभी भी Oprah डिजीज नहीं होंगे पीमपल्स नहीं होंगे आपकी स्किन ग्लोओं रहेंगी आपको हैर से रिलेटिड कोई भी समस्या नहीं होगी इसकी बाद हमें फॉल एक चड़ा लीजे, कमर को अपना सीधा कलीजे, और दोनों हाथ अपने घुटने पर रख लीजे, और इस तरीके से अपनी कमर सीधी करके, कम से कम आप कोशिश करिए कि कुछ से कि ट्राय करके उसको मिंटों लेकर जाएं, जैसे जैसे आप खाना खाने के 15 मिनट बात इन दो तो आप को करेंगे, तो आपका डायर्शन एकदम मस्त हो गया है, सारी प्रॉब्लम्स ही खतम हो जाएगे, आपका मेटाबॉलिजम बहुत अच्छा हो जाएगा, और आप बहुत लाइफ फील करेंगे, तो आपको मेरा ये प्यारा सा वीडियो बहुत अच्छा लगा होग अच्छा लगा, तो बस लाइक और उसके लिए शेयर कर दीजेगा, यही मेरी रिक्वेस्ट है और यही मेरी चार्जिस भी है, आप लोगों को आसम बताने के दो फील लेती हूँ सिरफ मैं एक लाइक और शेयर का, तो इतना तो आप करी सकते हैं सब लोगों की हिल्प करकर तो चलिए, अपना खयाल रखेगा, मिलते ही हम नेक्स वीडियो में, बाई, टेक केरो, से हल्वी